हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपकी अपने यूट्यूब चैनल स्टडी factor में। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूपी टेट एंड सीटेट के ईवीएस क्लास के क्लास नंबर दो की। आ, क्लास नंबर दो में हम जो बात करने वाले हैं वो बात करने वाले हैं हम atmosphere वायुमंडल के बारे में। जैसा कि आप जानते हैं कि पिछली कक्षा में हमने जो पर्यावरण के कंपोनेंट थे, घटक थे, उनके बारे में बात किया था, जिसमें हमने अप्राकृतिक जो उसके घटक थे उसमें हमने स्थल मंडल ये सब के बारे में बात किया था हमने। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और इसमें से पहला हम पढ़ेंगे वायुमंडल। वायुमंडल पढ़ेंगे और जो वायुमंडल के प्रकार हैं या उनके जो स्तर हैं उनके बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। चलिए सबसे पहले हम देखते हैं, तो आपके सामने ये देख सकते हैं, ये एक चित्र है, इसको मैं आपको लास्ट में दिखाऊंगा पूरा समझने के बाद। चलिए सबसे पहले हम बात करेंगे, देखिए ये इसके बारे में हमने पहले ही क्लास में बात कर लिया था कि जो हमारा वायुमंडल है उसके चारों तरफ क्या होती है, जो हमारी पृथ्वी है उसके चारों तरफ जो गैसों का आवरण होता है उसे हम वायुमंडल कहते हैं। इसमें हमने बात किया था कि जो नाइट्रोजन होता है वह सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है। नाइट्रोजन गैस जो होता है वह सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है और इसकी जो प्रतिशत है वह लगभग अठहत्तर परसेंट है। दूसरे नंबर में हमारा ऑक्सीजन होता है जो कि इक्कीस परसेंट लगभग है। वहीं आर्गन की बात करें तो आर्गन तीसरे नंबर पर जो कि zero point nine three percent पाया जाता है। वहीं C O T C O two gas जो है वह zero point zero three percent पाया जाता है। और चलिए एक क्वेश्चन यहाँ पे दिया हुआ है, अब देख लेते हैं। लिखा हुआ है which of the following helps maintain the balance of oxygen and C O two in the atmosphere. इस प्रश्न का मतलब ये है कि हमारे वायुमंडल में ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड को कौन मैनेज करते हैं? प्लांट्स करते हैं, एनिमल करते हैं, atmosphere करता है, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सीधा उदाहरण है प्लांट। प्लांट क्या करते हैं, यह ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड दोनों का ही समन्वय करते हैं और यही बैलेंस करते हैं वायुमंडल में। चलिए आगे बढ़ते हैं और हम मुख्य रूप से हम बात करेंगे यहाँ पर वायुमंडल की। सबसे पहले हम बात करते हैं वायुमंडल। जो वायुमंडल है वह हमारा आ, हमारे पृथ्वी से लगभग हज़ार किलोमीटर की ऊंचाई तक पाया जाता है। उसके ऊपर जो है वह वायुमंडल नहीं होता है। सबसे पहले ही बात करें तो आप देख सकते हैं कि इसमें हम इसको पांच परत में बांटते हैं। पहला हमारा होता है ट्रोपोस्फीयर, जिसको क्षोभ मंडल कहते हैं। दूसरा मंडल होता है समताप मंडल, ठीक, इसको हम स्ट्रेटोस्फीयर कहते हैं। तीसरा जो मंडल होता है उसको हम मध्य मंडल या मेसोस्फीयर कहते हैं। जो चौथा मंडल होता है उसको हम आयन मंडल कहते हैं, इसको हम आयनोस्फीयर भी कहते हैं। और सबसे लास्ट का मंडल होता है बाह्य मंडल, जिसको हम एक्सोस्फीयर कहते हैं। इन सब के बारे में हम एक एक करके बात करेंगे। और ये जो चित्र आपके सामने दिखाई दे रहा है इसको मैं लास्ट में जब पूरा डिटेल से हम पढ़ लेंगे उसके बाद मैं इसको आपको समझाऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और हम बात करते हैं। देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे क्षोभ मंडल की। तो याद रखेंगे आप, ये जो क्षोभ मंडल है, क्षोभ मंडल को अंग्रेजी में ट्रोपोस्फीयर कहते हैं। और आज का एग्जाम में आप देखते हैं कि जो यह ट्रोपोस्फेयर नाम दिया हुआ है, इसी नाम से ही आपके जो वो होते हैं, सीधा सीधा हिंदी में आपका ट्रोपोस्फेयर लिख देता है, तो वहाँ पे काफ़ी समस्या होती है, इसलिए आप इस नाम ट्रोपोस्फेयर को ही याद करें और साथ में साथ में क्षोभ मंडल को भी जानते रहें। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले बात करते हैं, यह वायुमंडल की सबसे निचली परत होती है। क्या होती है? यह वायुमंडल में सबसे निचली परत होती है। इसकी ऊंचाई की बात करें तो भूमध्य रेखा पर इसकी ऊंचाई अलग होती है और ध्रुव पर इसकी ऊंचाई अलग होती है। इसके बारे में हम आपसे भी आगे बात करेंगे जब आपको हम वो चित्र दिखाएंगे तब, ठीक है। अब ये मान के चल सकते हैं इसकी जो ऊंचाई होती है वह लगभग पंद्रह किलोमीटर तक होती है, ठीक है, लगभग पंद्रह किलोमीटर तक होती है। वायु की सर्वाधिक घनत्व इसी परत में पाई जाती है। यदि आपसे कोई प्रश्न पूछे कि वायु का सर्वाधिक घनत्व किस परत में पाया जाता है तो याद रखेंगे आपकी ट्रोपोस्फेयर में ही वायु का सर्वाधिक घनत्व पाया जाता है, लगभग पचहत्तर प्रतिशत। वहीं बात कर लें सामान्य ताप पतन दर, सामान्य ताप पतन दर क्या होता है तो उसको याद रखेंगे कि एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पे हम जाते हैं तो एक डिग्री जो हमारा तापमान होता है वह कम हो जाता है। इस मंडल में जब जैसे जैसे आप एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पे जाएंगे तो आपका जो टेम्परेचर होगा वह एक डिग्री सेंटीग्रेड के हिसाब से कम होता जाएगा। मतलब कहने का यह है यदि आप सोलह सौ पचास मीटर की ऊंचाई पे चले जाते हैं तो लगभग दस डिग्री जो तापमान है वह आपका कम हो जाता है। यही कारण है कि जो पहाड़ियाँ होती हैं, जो हिमालय है, उस पर हमेशा क्या होते हैं, बर्फ जमे होते हैं, ग्लेशियर होते हैं, यही कारण उसका है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे इसका जो इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सबसे इंपॉर्टेंट बात इस परत की ये है कि सभी मौसमी घटनाएं क्षोभ मंडल में ही घटित होती है, मतलब all weather event happen at atmosphere, ठीक है, मतलब सॉरी एट ट्रोपोस्फियर, मतलब क्षोभ मंडल में। क्षोभ मंडल में सभी मौसम संबंधी घटनाएं, वर्षा, हवा, हिम, बादल, बिजली चमकना, ये सभी जो क्रियाएं होती है वो कहाँ होती हैं, केवल क्षोभ मंडल में होती है। हमको लगता है बारिश बहुत ऊपर से आता है, लेकिन जो क्षोभ मंडल हमारा है, बारिश, ओला, जो भी क्रियाएं होती हैं, बादल, सब चीजें कहाँ पे होती हैं आपका, इसी क्षोभ मंडल में ही होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले मंडल की बात करते हैं। तो अगला मंडल हमारा क्या है, समताप मंडल। क्या है, समताप मंडल। इसको हम स्ट्रेटोस्फीयर कहते हैं अंग्रेजी में, इसको आप याद रखेंगे। इसकी ऊंचाई की बात करें तो यह जो है वह बीस से पच्चीस किलोमीटर की ऊंचाई पर इसी मंडल में ओजोन लेयर पाई जाती है। याद रखेंगे कि समताप मंडल में ही क्या पाई जाती है, ओजोन लेयर पाई जाती है। और इस ओजोन ओजोन लेयर को क्या कहते हैं हम, पृथ्वी का सुरक्षा कवच कहते हैं। यह क्या करता है, ओजोन लेयर हमारे सूर्य से आने वाली जो पैराबैंगनी किरणें होती हैं उनको अवशोषित कर लेती है। और यह जो पैराबैंगनी किरणें हैं वो मनुष्य के लिए या हमारे पृथ्वी के लिए काफी हानिकारक होती है, याद रखेंगे आप। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि ओजोन परत की जो मोटाई होती है उसको मापने के लिए हम डॉब्सन यूनिट का प्रयोग करते हैं। यहाँ पे इंग्लिश में भी लिखा हुआ है Dobson unit are use to the measure the thickness of ozone layer, मतलब ओजोन लेयर की मोटाई को मापने के लिए हम डॉब्सन यूनिट की का प्रयोग करते हैं। याद रखेंगे यदि 200 डॉब्सन यूनिट से कम यदि ओजोन की मोटाई है तो उसको हम ओजोन छिद्र के नाम से जानते हैं। काफी इंपॉर्टेंट ये हो गया कि ओजोन छिद्र हम किससे कहते हैं, तो जहां पे 200 डॉब्सन से कम ओजोन की मोटाई होगी वहां उसी को हम ओजोन छिद्र के नाम से जानते हैं। याद रखेंगे ओजोन डे जो होता है वह 16 सितंबर को मनाया जाता है। आगे बात करें तो सबसे सर्वप्रथम ओजोन होल जो की खोज हुई थी वह अंटार्कटिका महाद्वीप या दक्षिणी ध्रुवों के पास हुई थी, याद रखेंगे। और जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल होता है, यहाँ पे देखें मॉन्ट्रियल जो प्रोटोकॉल है इसका जो संबंध है, इसका संबंध ओजोन से संबंधित है। यह कनाडा में अठारह उन्नीस सौ सत्तासी ईस्वी में हुआ था, जिसमें क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो C F C F C होता है उसको प्रबंधित, प्रबंध, प्रतिबंधित करने की बात की गई थी। तो यहाँ पे हमने क्या क्या देख लिया, हमने देख लिया समताप मंडल देख लिया, हमने क्षोभ मंडल देख लिया, ठीक, और इससे संबंधित जो महत्वपूर्ण चीजें होती है उसके बारे में हमने बात, बात कर ली, समताप मंडल की भी बात कर ली। चलिए आगे बढ़ते हैं और हम बात करते हैं अगले परत की। याद रखेंगे अभी हम समताप मंडल ही पढ़ रहे हैं। देखिए यहाँ ध्यान, ध्यान रखेंगे, mother of pearls cloud cirrus, यह विशेष प्रकार का रंगीन बादल होता है। क्या होता है? यह विशेष प्रकार का रंगीन बादल होता है। इनका निर्माण समताप मंडल में पर्ल क्लाउड, पर्ल क्लाउड का जो निर्माण होता है ये कहाँ पे होता है? इसका निर्माण समताप मंडल में होता है। आप लोग याद रखेंगे पियर्स क्लाउड का जो पर्ल क्लाउड होता है इसका निर्माण समताप मंडल में ही होता है, ठीक। और एक बात याद रखेंगे, समताप मंडल वायुयानों के उड़ने के लिए आदर्श है। जो हमारे वायु वायुयान होते हैं, जो जहाज होते हैं, वह इसी मंडल में उड़ते हैं। याद रखेंगे जी, जो क्षोभ मंडल होता है, स्ट्रेटोस्फीयर होता है, उसमें वायुयान उड़ने के लिए आदर्श नहीं मानी जाती है। आदर्श जो मंडल होता है वह समताप मंडल होता है, मतलब वहीं पे जो वायुयान उड़ते हैं उसके लिए यह आदर्श माना जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं मध्य मंडल की, जिसको हम मेसोस्फीयर कहते हैं। यह वायुमंडल की सबसे ठंडी परत होती है। इसकी विशेषता क्या होती है? जो मध्य मंडल है यह वायुमंडल की सबसे ठंडी परत है। उल्काएं पिंड जो जलती हैं वह इसी मंडल में आके, जब उल्का पिंड जो आती हैं हमारे वा, हमारे वायुमंडल में जैसे ही प्रवेश करती है तो इस मंडल में, मध्य मंडल में आकर यह उल्का पिंड जलने लग जाती है। उसका कारण क्या होता है? जब वह हमारे वायुमंडल से घर्षण करती है तो वह जल जाती है, जिसको देख के हम कहते हैं कि यह टूटता तारा है। तो ऐसा कुछ भी नहीं होता है, वह उल्का पिंड होता है जो घर्षण के कारण जलने लगता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम बात करते हैं आयन मंडल की। आयनोस्फीयर को कहते हैं अंग्रेजी में। 100 किलोमीटर की ऊंचाई पर कार्मन रेखा पाई जाती है, इसके ऊपर अंतरिक्ष माना जाता है। तो याद रखेंगे कि जो 100 किलोमीटर की ऊंचाई है, 100 किलोमीटर की ऊंचाई की जो रेखा होती है उसको कार्मन रेखा के नाम से या कार्मन लाइन के नाम से हम जानते हैं। इसके ऊपर के जो भाग होते हैं, मतलब उसके ऊपर ही हम अंतरिक्ष मानते हैं। यह वायुमंडल की सबसे गर्म परत होती है। याद रखेंगे आयन मंडल वायुमंडल की सबसे गर्म परत है, सबसे hottest layer at the of the atmosphere, मतलब यह वायुमंडल की सबसे गर्म परत होती है। संचार उपग्रह आयन मंडल में स्थापित किए जाते हैं। जो मानव निर्मित उपग्रह होते हैं, ठीक है, संचार उपग्रह जो होते हैं यह इसी मंडल में ही क्या किए जाते हैं, स्थापित किए जाते हैं। और यहाँ की विशेषता और है कि रेडियो तरंगे जो होती हैं वह वायुमंडल से, आयन मंडल से ही परिवर्तित होकर लौटती है। जैसे हम जानते हैं डी लेयर, ई लेयर और एफ लेयर, जो ये लेयर होती हैं, ये लेयर कहाँ पाई जाती हैं, यह लेयर जो है वह आयन मंडल में ही पाई जाती है। सबसे लास्ट मंडल की हम बात करेंगे तो चलिए देखते हैं सबसे लास्ट मंडल। सबसे लास्ट मंडल को हम बाह्य मंडल एक्सोस्फीयर के नाम से जानते हैं। और इस मंडल की बात करें तो यह वायुमंडल की सबसे बाहरी परत होती है और वायु का सबसे कम जो घनत्व होता है यह बाह्य मंडल में ही पाया जाता है। तो हमने एक एक करके सभी मंडल के बारे में जान ली है। चलिए अब हम आपको बता देते हैं कि इसकी जो ऊंचाई होती है, इसकी ऊंचाई के बारे में हम बात करते हैं कि किस लेयर की ऊंचाई कितनी होती है। तो चलिए एक एक करके हम बात कर लेते हैं। सबकी विशेषताओं के बारे में हमने बात कर लिया। अब आप ध्यान से देखेंगे, देखिए यहाँ पे आप ये देख सकते हैं कि यह जो रेखा है, यहाँ पे जो रेखा आपको दिखाई दे रही है, एक मिनट, यहाँ पे जो यह रेखा दिखाई दे रही है यह भूमध्य रेखा है, जीरो डिग्री भूमध्य रेखा है ये, ठीक। और यही भी आप ध्यान देंगे कि जो हमारा क्षोभ मंडल होता है, भूमध्य रेखा पे इसकी ऊंचाई आप देख सकते हैं सर्वाधिक है। वहीं ध्रुव के पास, ध्रुव के पास इसकी ऊंचाई, ऊंचाई कम होती है। भूमध्य रेखा के पास यह 18 किलोमीटर और ध्रुवों के पास यह 8 किलोमीटर है। यदि आपको दिखाई नहीं दे रहा तो आप सुन लें कि ध्रुवों के पास इसकी ऊंचाई 8 किलोमीटर होती है और वहीं भूमध्य रेखा के बाद इसकी ऊंचाई कितनी होती है, 18 किलोमीटर होती है। ये बात आप याद रखेंगे, ठीक। उसके बाद हम बात करते हैं आपका जो दूसरा मंडल होता है वह समताप मंडल होता है, इसकी ऊंचाई 50 किलोमीटर तक होती है। थोड़ा इसको मैं बड़ा कर दे रहा हूँ, आपको समझने में आसानी होगी। यह आप देख सकते हैं कि जो क्षोभ मंडल होता है भूमध्य रेखा के बाद इसकी ऊंचाई 18 किलोमीटर होती है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और जो हमारा समताप मंडल होता है, स्ट्रेटोस्फीयर जो होता है, इसकी ऊंचाई कितनी होती है, 50 किलोमीटर होती है। और इसी मंडल में हमारा ओजोन लेयर भी पाया जाता है और हवाई जहाज उड़ने का यह आदर्श मंडल होता है। मध्य मंडल की बात करें तो इसकी जो ऊंचाई होती है वह 50 से 80 किलोमीटर तक होती है। उसके बाद आयन मंडल की बात करें तो यह 80 से 640 किलोमीटर की ऊंचाई पे यह मंडल पाया जाता है। जो हमारा कार्बन लाइन होता है, यहाँ पे आप देख रहे हैं कि यह जो आपका कार्बन लाइन है, जहाँ जिसके ऊपर हम अंतरिक्ष मानते हैं, ये देख सकते हैं आप, एक कार्बन लाइन है ना, इसके ऊपर जब हम चले जाएंगे तो इसको ही हम अंतरिक्ष का नाम देते हैं, ठीक। और सबसे ऊपर हमारा होता है बाह्यमंडल, जो कि 640 से लेके 1000 किलोमीटर तक होता है। यहाँ पे वायु सबसे कम घनत्व इसका पाया जाता है। अब आपको एक चित्र दिखाता हूँ, अब इस चित्र के माध्यम से समझें आप, देखिए इस चित्र के माध्यम से समझेंगे आप। आ, एक बार मैं कलर चेंज कर लूँ, चलिए देखिए ये हमारा क्या है, ये हमारा पृथ्वी है, ठीक, ये हमारा पृथ्वी है। सबसे पास हमारा पाया जाता है कि ये ट्रोपोस्फीयर, इसको हम क्षोभ मंडल कहते हैं। क्या है ये? ट्रोपोस्फीयर, जिसको क्षोभ मंडल कहते हैं। इसके ऊपर हमारा स्ट्रेटोस्फीयर पाया जाता है। क्षोभ मंडल की ऊंचाई की बात करें तो ध्रुवों के पास यह आठ किलोमीटर होती है। वहीं बात कर लें भूमध्य रेखा के पास तो यह अठारह किलोमीटर तक पाई जाती है। स्ट्रेटोस्फीयर की बात करें तो यह जो होता है यह लगभग पचास किलोमीटर ऊंचाई तक पाया जाता है और इसी लेयर में ही ओजोन लेयर पाया जाता है। देखते हैं यहाँ पे लिखा हुआ है ओजोन लेयर, इसी मंडल में ओजोन लेयर पाया जाता है। और यहाँ पे जो हवाई जहाज उड़ने की सर्वोत्तम दशा यहीं पे होती है, जो यहाँ पे बना हुआ है ये यहाँ पे होना चाहिए। और वहीं बात कर लें ये जो हमारा ट्रोपोस्फीयर मतलब क्षोभ मंडल होता है, यहीं पे सभी मौसम संबंधी घटनाएं घटती हुई हैं। इसके ऊपर हमारा मेसोस्फीयर होता है जो कि अस्सी किलोमीटर ऊंचाई तक पाया जाता है। यहीं पे देखिए उल्का पिंड आके यहाँ पे जल जा रहे हैं। इसके ऊपर हमारा क्या पाया जाता है, इसको थर्मोस्फीयर भी बोलते हैं, आयनोस्फीयर भी बोलते हैं, इसको तापमंडल भी बोलते हैं, आयन मंडल को तापमंडल भी बोलते हैं, ठीक है। और यहीं पे हमारे जो उपग्रह होते हैं उसके लिए उचित दशाएं पाई जाती है। इसके ऊपर हमारा क्या होता है, इसके ऊपर हमारा होता है आपका एक्सोस्फीयर मतलब बाह्यमंडल। और देखिए ये कार्बन लाइन यहाँ पे दिया हुआ है, ये देखिए ये कार्बन लाइन यहाँ पे दिया हुआ है जो कि मेसोस्फीयर के ऊपर पाया जाता है। तो उम्मीद करता हूँ कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको समझ में आई होगी। जल्दी ऐसे ही अगले वीडियो आपको मिलते रहेंगे और जो आपका यूपी टेट और सुपर टेट के जो ईवीएस का पार्ट है वो पूरा कवर करवाया जाएगा। वीडियो आपने पूरा देखा, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जल्दी मिलेंगे अगले वीडियो में अच्छी इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, थैंक यू, जय हिंद।